Guys, welcome back to my channel Sadhanakirecipe. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कच्चे केले की बहुत ही सिंपल सी सब्जी की रेसिपी, जिसे आप बड़ी आसानी से बना सकते हैं। ये कम मसाले में बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा बातें ना करते हुए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं और आप हमारे साथ इस वीडियो को एंजॉय कीजिए। तो यहाँ पे मैंने चार कच्चे केले लिए हुए हैं, एक आलू और एक प्याज लिया हुआ है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसके सारे छिलके हमें निकाल लेना है। उसके बाद इसे अच्छे से वॉश करके इसकी कटिंग कर लेना है। तो लो जी, यहाँ पे हमने सारी सब्जियों की कटिंग करके रख ली है। मैंने सबसे पहले क्या किया, सारों के छिलके मैंने निकाल कर उसे अच्छे से धोकर उसकी कटिंग कर लिया है और एक प्लेट में रख लिया है। तो यहाँ पे मैंने इसे गोल गोल टुकड़ों में कट करके रखा हुआ है। आप चाहें तो इसे लंबे लंबे टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं, आपकी जैसी मर्ज़ी आप उसे उस तरीके से कट कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे कढ़ाई में तेल गर्म हो चुका है। तो हम यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच सरसों के दाने। सरसों के दाने डालते ही हम यहाँ पे डालेंगे मेथी के पत्ते, जिसे मैंने बारीक काट के रखे हुए थे। फिर उसके बाद मैं डालूँगी यहाँ पे एक बड़ा प्याज, जिसे मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में काट के रख लिया था। तो चलिए प्याज डालने के बाद हम चम्मच चलाएंगे और इसे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए गोल्डन होते तक फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दो से तीन मिनट के बाद प्याज थोड़ी सी गोल्डन हो चुकी है। तो इस स्टेज पे हम डालेंगे केला और साथ ही साथ हम डाल देंगे आलू, ताकि ये दोनों एक साथ अच्छे से पक जाए। तो चलिए केला और आलू डालने के बाद हम चम्मच चलाएंगे और बस कुछ नहीं करना है, हमें ढक्कन लगाना है और इसे 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेना है। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे 10 मिनट हो चुके हैं। हमें इसे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना है, नहीं तो केले टूट जाएंगे। तो 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं केले आधे अधूरे पक चुके हैं। तो इस स्टेज पे हम डालेंगे दो टमाटर, जिसे मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में काट के रखा हुआ था। टमाटर डालने के बाद मैं डालूंगी यहाँ पे मसाले। तो मैंने यहाँ पे डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा ऊपर मैंने धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर डाला है। तो सारे मसालों को डालने के बाद बस इस तरीके से हमें चम्मच चलाना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो लो जी, यहाँ पे हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हम ढक्कन लगाएंगे और इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेंगे। तो चलिए यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं, हम अपने टमाटर को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटर थोड़े से गल चुके हैं। हमें टमाटर को यहाँ पे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं गलाना है। अगर हम टमाटर को ज़्यादा गलाएंगे तो साथ ही साथ केला भी ज़्यादा पक जाएगा और ये टूट जाएगा। तो बस हमें इसी तरीके से इतने ही इसे पका के तैयार कर लेना है। अगर आपको सूखी सब्ज़ी खाना पसंद है तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। यहाँ पे सूखी सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है। अगर आपको थोड़ी सी ग्रेवी वाली पसंद है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डाला है एक कप के करीबन पानी। फिर मैं डालूँगी यहाँ पे आधा चम्मच गरम मसाला। अब बस हमें क्या करना है, गरम मसाला डालने के बाद चम्मच चलाते हुए इसे दो मिनट के लिए पका लेना है।
तो देखिए यहाँ पे मैंने चम्मच चलाते हुए इसे दो मिनट पका लिया है और हमारी सब्ज़ी पूरी तरह से बनके तैयार हो चुकी है। तो चलिए मैं इसे चेक करके दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे आलू कितने सॉफ्ट हो चुके हैं और केले भी यहाँ पे बहुत ही सॉफ्ट हो चुके हैं। तो चलिए इसे हम सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है फ्रेंड्स? अच्छी लगती होगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलिएगा ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए यहाँ पे हमने कर दिया है धनिया पत्ता से गार्निश। तो लो जी, यहाँ पे सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.